दोस्तो भारत के तरफ से कई तरीके के इंडेजिनियर्स द्रोनों के प्रोजेक्टों को आगे बढ़ाया जा रहा है जिन में तापस आर्चर जैसे द्रोनों का नाम तो शामिल था ही और दोस्तो अब इसमें स्वेप्ट से शुरू करके हाई ऑल्टिटूड लॉंग इंडू एफए को कंप्लिट करने के लिए भारत के द्वारा स्वेप्ट अन्मान एरियल वियकल का इस्तेमाल किया जाएगा जबकि स्वादेशी तापस द्रोन को लेके वी एक बहुत बड़ा खवर आ रहा है और ये खवर है कि इसमें अब भारत इंडेजिनियर्स इंजिनों को इ करनाने के लिए इसके एक टेक्नोलोजी डेमोस्ट्रेशन प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाया गया है जिसे कि स्टेल्थ विंग फ्लाइंग टेस्ट वीड या फिर स्वेप्ट कहा जाता है बताया जा रहा है कि अब इसी के ही बेस पे डिफेंस रिसेर्च अंड डेवलप्न और्गनाईशन के तरफ से फिचरिस्टिक अन्मैन फाइटर यार क्रेप्ट के प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने का तैयारी किया जा रहा है तो यहां पे आप लोगों को यह जानके रखना चाहिए कि डिफेंस रिसेर्च अंड डेवलप्मेंट और अर्गनाईशन और अर अन्ने प्रोजेक्टों में डिया डियों के तरफ से करने का इरादा बनाया जा रहा है तो फिचरिस्टिक अन्मैन फाइटर यार क्रेप्ट के अगर प्रोजेक्ट को देखा जाए तो यहां पे रिपोर्ट के मुताविक 46 किलोनीटरन के ड्राइ कावरी इंजिनों का इस्त इस इंजिन के इस्तेमाल से यह अन्मैन एरियल वेहकल को करीवन 10 टन के अल अप वेट मतलब मैक्सिमम टेक उफ वेट जैसे यार क्रेप्ट में बरिवर्टित किया सकेगा अब दोस्तों यह वी वताया जा रहा है कि यह जो फुचरिस्टिक अन्मैन फाइटर यार क्रेप् बल्की फ्यूसलार्ज और उनक यह अन्에 होता है ने सफुलार्ज और विंग एक साथ मिला हुआ रहता है और साथी साथ इसके जो रैडर क्रोस सेक्षन मतलब है मतलब स्टैल्ट प्रोफाल को और मदूत करने के लिए इसमें स्टैल्ट को और वे तोस्तिकया जाएगा बल्कि ये air to ground precision guided munitions के साथ साथ हवा में दुश्मन के air craft को मार गिराने के लिए beyond visual range air to air missile मतलब long range के air to air missile को भी carry करेगा जबकि proof of project के इलावा D.I.D.O. के तरफ से swift drone का इस्तेमाल करके और एक project को भी आगे बढ़ने का तैयारी किया जा रहा है और दोस्तों ये कुछ और नहीं बल्कि swift के एक weaponized version होगा रिपूर्ट के मुताविक swift drone का इस्तेमाल करके D.I.D.O. 1100 kg के turbo fan powered stand alone unmanned combat aerial vehicle को बनाने का काम कर रहा है जो की दो heart point हों से less होगा और दोस्तों इस तरीके के heart point में करीवन 50 kg के हतियारों को लगा जा सकेगा मतलब एक छोटा drone और वो भी stealth flying wing concept के अंतरगात होगा जिससे की दुश्मन के शेत्रे के अंदर घुसके जमिनी ठिकानों को ये तवा करके वाफस भी आ जाएगा और दुश्मन को इसके बारे में भनक तक नहीं लगेगा जबकि दोस्तों दूसरे तरफ और एक drone को भी लेके भारत को एक बड़ा success मिलने जा रहा है और दोस्तों ये drone है ताफस Unmanned Aerial Vehicle आफ सब लोगों को पता ही होगा कि Medium Altitude Long Endurance Running के drone के रूप में ताफस BH201 Unmanned Aerial Vehicle को Defense Research and Development Organization और Aeronautical Development Establishment के तरफ से बनाया गया है और हाली के Arrow India Exhibition के दर्मियान भी ये drone ने अपना शमता का परदर्शन किया पर दोस्तों ये जो drone है इसमें अविवी कुछ विदेशी कॉंपोनेंटों का इस्तेमाल किया जा रहा है और भारत फिलाल इसे ही replace करने का तयारी क्या रहा है दोस्तों ऐसे विदेशी कॉंपोनेंटों में सबसे बड़ा कॉंपोनेंट है drone का engine अब दूसरों अब तक यह जो तापस अन्मान एरियल वेकल बनाया गया है इसके प्रोटोटाइब वर्जिनों में एस्टो 330 EP इंजिनों का इस्तिमाल किया याता था बिसिकली ऐसे दो इंजिनों का इस्तिमाल होता है और हर एक इंजिन का शमता 177 होट्सपावर है पर एरो इंडिया 2023 के दर्मियान Defense Research and Development Organization के एक बरिष्ट अधिकारी के तरफ से ये जानकारी दिया गिया है कि Tactical Advanced Platform for Aerial Surveillance मतलब तापस Medium Altitude Long Endurance रणे के द्रोन में आने वाले दो महिनों के अंदर Vehicle Research Development Establishment के तरफ से डेवलप्ट किया हुआ 180 होट्सपावर के डिजल इंजिनों को लगा के इसका उडान को अंजाम दिया जाएगा अब दोस्तो ये जो engine है ये पहले से ही develop किया जा रहा था और पहले से ही इरादा बनाया गया था कि विदेशी engine हो को केवल मात्र पोटोटाइप वर्जिनों में इस्तेमाल किया जाएगा और स्वदेशी engine हो को basically इन Unmanned Aerial Vehicle के production variantों में इस्तेमाल किया जाएगा इवन दोस्तों कुछ रिपोर्टों में तो ये भी दावा किया जा रहा है कि Arrow India 2023 एक्जिविशन के दर्मियान जो तापस Unmanned Aerial Vehicle को दिखाया गया है उनमें असल में Vehicle Research Development Establishment के तरफ से ही बनाया हुआ 180 होर्सपावर के डिजल इंजिन था इवन ये भी दावा किया जा रहा है कि Arrow India 2023 के दर्मियान इन इंजिनों का इस्तेमाल करके तापस Unmanned Aerial Vehicle के टैक्सी ट्रायल को भी अंजाम दिया गया है हाला कि कहिफे ये दावा नहीं है कि ये स्वदेशी इंजिनों के सारे इन द्रोनों का फ्लाइंग टेस्ट को अंजाम कि नहीं विएकल रिसर्च डेवलप्मेंट स्टैवलिश्मेंट के तरफ से जो 180 होट्स पावर की इंजिन का डेवलप्मेंट किया गया है या असल में काफी हलके वजन के इंजिन है रिपोर्ट के मुतावी के करिवन 270 किलोग्राम वजन का है और ये आसानी से इन विदेश कारी मिल रहा है कि 180 होट्स पावर के इंजिनों के डेवलप्मेंट के बाद अब कंपनी के तरफ से 220 होट्स पावर के इंजिनों के वी डेवलप्मेंट का काम किया जा रहा है जो कि आने वाले समय में इन तापस अन्मैन एरियल विएकलों में इस्तिमाल हो सकेगा तो प्रजेक्ट से ही इन्हेलिट करके बनाया गया है हाला कि दोस्तों कुछ जगाओं में यह भी वताया जा रहा है कि यह जो ताफ़स अन्मैन एरियल वेकल है इसमें असल में दो सैटें 3060 इंजिन का इस्तिमाल किया गया है जिनमें से हर एक इंजिन का शमता 74.57 किलोवाट या सफिर किया है तो एक 100 होर्स पावर के आसपास है हाला कि दोस्तों यह बात अगर सही होता है तो एक चीज़ तो कंफर्म है कि भारत के दुआरा इस्तिमाल के जाने वाला इंजिन पोटोटाइपों के मुकाबले में अधिक ताकतवर होगा जो एक तरीके से इन द्रोनों के बिद्धि लाने के साथ साथ द्रोनों को और अधिक अल्टिट्यूट तक जाने में मदद कर सकेगा तो यहाँ पर भारत के तापस ब्ह-201 अन्मैन अरियल वियकल को अगर देखा जाए तो यह बेसिकली एक सर्वलेंस द्रोन के रूप में ही बनाया गया है द्रोनों को एर करिफ साथ द्रोन इंडियन आर्मी को 12 इंडियन एरफोर्स को और 4 इंडियन नेवी को दिया जाएगा हाला कि दोस्तों कुछ खबरों में यही वताया जाता है कि जो तापस ब्ह-201 अन्मैन अरियल वियकल है इसके एक वेपनाइज वर्जन को भी तयार किया जा सकता है हाल तो द्रोन आकार में मध्यम बर्का है मतलब इसका लंबाई 9.5 मीटर वियंग स्पैन करीबन 20 मीटर के आसपास है जवकि इसका वजन भी अधिक नहीं है और इसके मैक्सिमम टेक ओफ एट 1.8 टन के आसपास है हाला कि द्रोन 224 किलो मिटर पर आवर के रफतार में उड़ान भड़ सकता है और रिपोर्ट के मताविक सेटलेट कॉमुनिकेशन से लैज ये द्रोन 1000 किलो मिटर के रेंज तक काम कर सकता है द्रोन को लगातार 24 गंटे तक उड़ान भरने लायक द्रोन के रूप में बनाया गया है और रिपोर्ट के मताविक अब तक ये द्रोन लगाता तर 18 घंटा तक fly करके अपने performance दिखा चुका है और वही पर ये भी जानकरी मिल रहा है कि ये 35,000 feet के उचाई तक जाके operation को अंजाम दे सके ऐसे drone के रूप में से बनाया जा रहा है लेकिन अब तक drone 30,000 feet के उचाई तक ही जाने में सफलता हासिल किया है तो आप लोगे को क्या लगता है कि जो दो drone के project के उपर भारत काम कर रहा है कि भारत को किस तरीके से आने वाले समय में मदद करेगा कॉमेंट करके जरूर वताईए तो आज का वीडियो यही पही करते है समाप किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो मिलेंगे तब तक के लिए जैहिंद बंदे मा करते हैं